कि है लो बच्चो कैसे हैं आप आस्ता करता हूं आप सही होंगे तो आज हम अपना आंकर सेशन स्टार्ट करेंगे आंगे अपनों कुश्चन प्रैक्टिस करेंगे तो अनपास्ट रमानुपात का मैंने आपका टाफ फर्ष्ट कराया था उसके कुछ कुछ संस हैं अवि हम करेंगे और आँगे टायक सेकेंगे इसलिए हम चलते अपने कुश्चन की तरफ prep आप यहाँ देखें, कुश्चन आपका लिखा है, आपका कुश्चन लिखा है, क्या लिखा है, A अंपाध B दो अंपाध तीन है, A और B की वैल्यू केतनी है, दो अंपाध तीन है, यहाँ देखा, B āनफास C की वैल्यू है, 3 āनफास 7 तब आपको बताना क्या है? A प्लस B अनफास B प्लस C A प्लस B अनफास B प्लस C का मान क्या होगा? इसकी वैल्यू क्या होगी? बहुत ही सिंपल है, पहले आप अपन क्या करेंगे? पहले आप पड़ोशी ट्रिक्स से निकालोगे A, B, C की वैल्यू क्योंकि यहाँ पर A, B, 2 अनुपाद 3 है और B, C, 3 अनुपाद 7 है तो आपने यहाँ देखा है आप वैल्यू निकालोगे A, अनुपाद B, अनुपाद C A, B की वैल्यू कितनी लिखी है 2 रेशियो 3 B, C की वैल्यू कितनी है 3 रेशियो 7 तीन अनुपाद 7 लिखी हुई आपको दिख रहा है आँगे आप देखोगे दो जगा खाली हैं आपकी तो इसमें से आप 3 तो यहाँ भर दोगे परोशी, C का परोशी कौन है, B और यहाँ A का परोशी कौन है B, तो 3 यहाँ आजाएगा आपका 3-3 आपने भर दिया ऐसा ही है, हाँ तो आप इसमें देख सकते हैं A की वैल्यू देखोगे 3-2 नी, 6 B की वैल्यू देखोगे 3-9, C की वैल्यू देखोगे 7-21 आपने गुणा कर दिया, आपका आगया है यहाँ पर इतना, इसमें 3 का भाग जा रहा है 3 का भाग जा रहा है, देदो 3-2 नी, 6 3-9, 37-21 कितना आगया? 37, आप यहाँ से निकाल सकते थी, क्योंकि यहाँ B 7 है तो यहाँ A 2 है, B 3 है C 7 है, आप डारेक्ट भी कर सकते हैं इसको, तो अपन को यह निकालना है, A प्लस B अनुपाथ B प्लस C यहाँ देखें A की वैल्यू कितनी आगया आपके पास? 2 B की वैल्यू कितनी आगया आपके पास? 3 वैल्यू पुट कर दी अब यहाँ देखा B की वैल्यू कितनी दिखिए आपके 2, sorry 3 और C की वैल्यू है 7 तो 3 और 2 जोड़ोगे आप 5 होगा C और आपका B और C की वैल्यू जोड़ोगे कितना होगा? 10 होगा अब देखो अभी आप प्रॉपर अनुपाथ में नहीं है तो काट दो इसको 5 एकाम 5 पांदूनी 10 तो कितनी आएगा इसका मान एक अनुपाथ 2 बहुत ही सिंपल है एक अनुपाथ 2 इसको अपन दिताव को समझ में आगया होगा प्रॉपर ट्रिक क्योंकि आपका B और C की A और B की वैल्यू दो अनुपाथ 3 था अगर यहां तीन सम नहीं होता तो आपका यह बहुत बढ़ी तरीका है मगर आप इसको डारेक्ट कर सकते हैं डारेक्ट कैसे करेंगे यहां देखें डारेक्ट कैसे करेंगे यहां देखें क्योंकि यहां अपने प्रॉपर ट्रिक नहीं लगानी है कि कब नहीं लगाने कि को यहां देखें जब आपकी बी की वैल्यू यहां बी दोनों तरफ है यहां भी है यहां भी है तो अगर आपके बी की वैल्यू यहां सैम है तो आपको रेट्रिक नहीं लगाने यहां डायक्ट लख सकते थे एक वैल्यू दो है यहां देखो बी की वै कितनी है C की value यहां देखा कितना है seven तो आपको A B C की value पता थी आपको direct रखना था देखिए तीन दो पाँच साथ तीन दस तीन और दो पाँच साथ तीन दस पांच पांच फांदूनी दस आप ऐसे कर सकते बहुत ही सिंपल तरीगता का से आपको मैंने बताया है तो बहुत ज़्रूरी कुछ्शन है आपके ये ठीक है आए आफ़ेशें हैं कुछ तो बहुत सिंपल साव आपका ऐसे कुछ आपको यह जामर देखने को मिल सकते हैं और मिलेंगे चलिमाइग आगे कुश्यन है अपना आगे कुश्यन लिखा है देखें एक्स अनुपात वाई यहां द्यान से देखें दिखा है एक्स अनुपात वाई एक्स अनुपात वाई लिखा है आपका तीन अनुपात पांच कितना है भायू तीन अनुपात पांच अब यहां देखा निकालना क यहां लिखा है x minus y is equal to x minus y दिया आपको minus 2 x plus y की आपको value निकालनी है किसकी निकालनी है x plus y की x minus y आपको भायों दिया है minus 2 तो x plus y की value निकालनी है बहुत ही simple है आप यहां देखे कैसे करोगे आपको x और y की value लिखिए आपको यहां अंतर minus में आ रहा है तो आप यहां देखे x y आप इसे value put करके देखे x minus y आपके दोनों बरावर आने चाहिए तो x की value कितनी है 3 y की value कितनी है 5 अगर आप 5 मेंसे 2 घटाओगे minus का बड़ा है तो minus के 5 मांच मेंसे 3 जाएगा क्या बचेगा minus का 2 क्या बचेगा minus का दो क्या बचेगा minus का 2 तो आप यहां देखें x plus y तो x plus y तो आप यहां देखा x की value कितनी है 3 y की value कितनी है 5 जो 2 कितना आएगा 8 कितना आएगा 8 आप जो पूछा था तो आपका answer सही है जो CHSL 27 पूछा गया question है SSC CHSL पूछा गया question है आपका देखें यहां को एक बार ध्यान से फिर देखें क्या था x अनुपाद y 3 अनुपाद 5 था x और y की value 3 अनुपाद 5 लिखी थी इसमें आपको एक solve करके दिया था x minus y minus 2 x plus y निकालना था तो अब आपने यहां दिमाग लगाया कि x minus y वराबर लिखा है minus की 2 अब यहां y की value 5 है तो आप minus लगा के 5 रखेंगे 5 में से plus का 3 जाएगा minus की 5 में से plus का 3 जाएगा तो minus का 2 बचेगा आपको यहीं दिख रहा है 5 में से 3 गया minus का 2 तो आपको x plus y करना है तो जोड़ दो ए चले तो इस टाइब से अपने question पूछे जाते हैं और आपको यह question करने भी हैं बहुत सिंपल से question है आपकी जिए अब आपका एक question लिखा है देखें देखें ए अनपात b क्या लिखा है ए अनपात b बरावर लिखा है आपका बरावर c अनपात d बरावर यहां क्या लिखा है पांच तब निकालना क्या आपको तब then क्या solve करना है आपको 3a plus 4c आपको निकालना है पहले आपको यहाँ a a b c d की value चाहिए तो आप मुझे बताएं जिसके निचे कुछ नहीं होता उसके निचे क्या मानते हैं बन क्या मानते हैं बन तो मुझे यहां बताएं a और c की value कितनी लिखी है आपकी पास 5 b और d की value कितनी है एक तो आप यहां मैं आपको लिख देता हूं A by by point B and finished the haven Wondhi to PB कि कि इसकी कि इंपांच ये इसकी पांच कि कि इतनी है पांच पांच देखें तो तीन एक ये वैल्य तनी लिखिया पीछ आपके पास पांच पिलस, four, c की value कितनी लिखी आपके पास, sorry, इसकी 1 होगी, और c की कितनी होगी, 5 होगी, यहां की a और c उपर है, और b और d नीचे है, ठीक है, अब यहाँ देखा c की value कितनी है आपके पास, पांच, कितनी है, 5, नीचे देखें, 3, B की value कितनी लिखी है 1, पिलस आपके पास D की value कितनी है 1, D की value कितनी है लिखी है बच्चो, 1 तो अब आपको यह करना क्या है, यहां देखे 3 का 5 में गड़ा करना है, पिलस 4 का 5 में करना है, तो आप यहां देखे, गड़ा का multiply गरते हैं, 5 15, 4, 5 25, 20 और नीचे यहां देखा, 3 एकम 3, 4 एकम, 4 आएगा, अब यहां इनको add कर दो अगर आप add करोगे, तो आपका आंथर देखें, 20 और 15 add करोगे, कितना होता है, आपका साहथ 35 होता है कितना होता है, 35 होता है दिए आएगा, 3, 5, 15, 4, 5 पंचे 20 ठीक है बच्चो और यहां आप नीचे add करोगे, कितना हैगा, 5, 4, 9 कितना हैगा, 9 आपका divide जाएगा, divide नहीं जाएगा तो आपका, यही आंसर होने चाहिए इसका 3 एक, sorry, sorry, sorry 4 और 3, 7 होता है कितना होता है, 4 और 3, 7 7 से divide दो, कितना आएगा, 7, 5, 35 कितना आएगा, 5 आपका 5 पांसर आएगा, देओ, कितना सिंपल सा आप यहां देख सकते हैं, जिसके नीचे कुछ नहीं होता है उसके नीचे क्या मानना है आपको, 1 क्या मानना है, 1 तो यहां देखा, A अनपाद B, C अनपाद D, 5 अनपाद 1 तो A और C की value कितनी लिखी है, 5 B और D की value कितनी है, 1 तो आपको क्या करना है, यह आपको सब पता है यह लिखने जिरूरत नहीं है, अगर आता है तो मत लिखो तो A और C की value अभी आपको यहां value रखना है क्या रखना है, value रखना है, कैसे रखोगे 3A, 3A की value कितनी लिखी address 5, A के بरावर में कितना है, 5 C की बरावर में कितना है, 5 T, 5, 15, 4, 5, 20 यहां B की value कितनी है, 1 D की value कितनी है, 1 तो 3 A कम, 3 चार एकम चार जोड़ दिया चार तीन साथ और इससे आपको डिवायर दे दिया साथ पना पैंते सेवन फाइब जा थर्टी फाइब आपका यह आंसर हो गया आप देख लें बहुत सिंपल कुश्चन है ऐसे ही हम आपको छोटे-छोटे कुश्चन से स्टार्ट के लेंगे औ और एडवांस लेवल तक ले जाएंगे आपको आपको समझ में आ रहा होगा अगर नहीं आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं मैं आपको और तरीकों से समझाने कुश्चिश करूँगा इसको जिस सबसे सिंबल तरीका मैं आपको बता रहा हूं इसके पास मेरे पास एक कुश्चन लिखा है 25 नाइन नमबर कुश्चन है 25 की पावर लिखा है 2.5 रेशियो अब कितना लिखा है किसके बरावर है किसके बरावर है आप यहां देखें इसको शॉल करना है यह 2.5 है तो पहले आप यहां देखें 25 को मैं कैसे लिख सकता हूं तो यहां देखा हो यहां पाँच पचीश पांच प्र दो यहां देखें GG कैस में क्या होगा multiply अगर 2.5 में 2 का multiply करोगे तो कितना आता है तो डाई का अगर 2 बार multiply कर तो 5 आता है तो 5 की घात कितनी आ जाएगी 5 और बरावर 5 पे घात 3 तो आप यहां 5 को 5 वा लिख सकते हैं 5 गोड़ा 5 multiply 5 multiply 5 multiply 5 multiply 5 पाँच पावर इसलिए 5 वा लिख लिए 5 पे पावर कितनी है तीन पाँच गोड़ा 5 गोड़ा 5 आप इसको देखो एक दो तीन एक दो तीन आप ने देखा कितना बचा 25 और यहां कितना है एक कितना है एक तो 25 अनुपात एक आपका अंसर रहेगा एक बार और समझने का प्रियास करें बहुत सिंपल है 25 2.5 अनुपात 5 गात 3 जी लिखा था किसके बरावर है तो आपने यहां देखा 25 को मैं लिख सकता हूँ 5 गोड़ा 5 और यहां 5 गात 3 पहले से लिखा है अब आपके 5 दो बार लिखें तो 5 दो बार लिखें इसलिए कितनी आगी पावर दो और 2.5 में 2 का मुलिटिप्राइगी कितना आएगा डाई का 2 में करो कितना आता है 5 5 गात 3 पहले से लिखा है फिर आपने क्या करना है यहां पर 5 गात आप यहां से कार सकते थे तो आपने इसको ऐसे कर लिए पांच को तीन वा लिए तीन कट गए कितने बचे पांच पांच तो पच्छेस अनपात एक यह आपका आंसर है चले आंगे बढ़ते हैं कि समझ में आ गया होगा आपको बहुत शिंपल कुष्चन है चले अब हम आपको कुष्चन नम्र बता रहे हैं दस देखें क्या है कुष्चन आपका लिखा है एक एक बटे दो और एक एक बटे तीन एक सही एक बटे तीन के बर्गो के बर्गो के बर्गो के ब्यत्कुरुम किस अनुपात में होंगे अब आप देखें क्यासा कुष्चन है एक सही एक बटे दो और एक सही एक बटे तीन के बर्गो के ब्यत्कुरुम किस अनुपात में होंगे तो हम इसको solve करते हैं, पहले इसको solve करो, दो एकम, आपको भिन, Mr. भिन को साधार, प्रॉपर भिन में, साधार भिन में चेंज करना आता होगा, तो आप देखें, दो एकम, दो, दो और एक, तीन बटे, दो आएगा, आएगा नहीं आएगा, और अन्पाद मैंने आद माल लिया, तीन एकम, तीन और एक, चार बटे, तीन, इनके बर्गों के बितकुरुम के सनुपात में होंगे, तो पहले इनका बर्ग करते हैं, तीन का नो होता है, दो कबर्ग इतना होता है, आपका चार, आप यहां देखा, चार कबर्ग होता है, सोला, तीन कबर्ग होता है, नो, आपको क्या करना है, उल्टा करना है, आप उनको उल्टे कर दें, तो चार बटे, नो, आप अभी ऐसा करें, पहले आप इसको सॉल्व कर लें, आप इसको solve कर लिए 9 का 9 में करोगे कितना आएगा 9 का 9 multiply हो गए नहीं होगा 9 नम में 18 1664 है अब इसको आपको क्या करना है व्यत्कुरूम करना मतलब उल्टा करना है तो 81 आप इसको उल्टा करके लिए वह आपका व्यत्कुरूम होता है तो आपने पहले solve कर लिया आप इसके व्यत्कुरूम के सनपात में होगी तो बरग आगया बरग का व्यत्कुरूम किया तो इक वट्टे 81 और एक वट्टे 64 तो बन अपन इट्टी बन और बन अपन 64 इसका यहां क्रोस मल्टिप्लाई होगा तो इसको आएगा आपको वैसे solve करना है आप एक बार और देख सकते हैं एक एक वट्टे दो और एक एक वट्टे तीन के वर्गों के व्यत्कुरूम किस अ बार नो आप यहां क्रोस मल्टीप्लाई कर दिया 9 का 9 को कि क्या आता है चार का लाम करोगे तो 64 आता है अब यहां देखें 81 64 आ गया अब आपको आपको अफन में जी मिलेगा और जी मिलेगा आपको दोनुख्यें नहीं होना यहां लिखा है ब्यत्कुरूम कि बर्गों कि ब्यत्कुर्म की सनबात में ब्यत्कुर्म क्या होता है उल्टा लिख दो जैसे दो का ब्यत्कुर्म पूछू तो क्या है एक बटे दो मैं कहूं पांच का ब्यत्कुर्म क्या होगा तो एक बटे पांच ऐसे ब्यत्कुर्म होता है उल्टा तो आपका इसका ब्यत्कुर्म पू आया कि ऐसी 1975 पूखे जाते हैं तो आपको इतनी कोस्टन आज करना है प्रיक्टिस ॉर टप सेकन्ड लेकि हम आपको जल्ड आएंगे टाइब सेकंड टाइब बन में इस कमें रहिए अख्छे याइफ जा unit करेंगे वर्गांफाद तु तुर इस टाप हम आपके साथ हैं ठीक बच्चो धन्यवाद थैंक्यू आंगे अब आप कोशिश करने करने की ठीक बच्चो